सीबीआई ने Kejriwal की कस्टडी की मांग की है और Kejriwal से पूछताछ के लिए कस्टडी की मांग की गई है... जैसे कि सुमित बता रहे थे कि 10 दिन की कस्टडी की मांग की जा रही है... राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई जारी है और सुमित मेरे साथ इस वक्त है... सुमित, टी ब्रेक खत्म हुआ, अभी क्या हालत है Kejriwal की और अभी क्या चल रहा है आगे कोर्ट में?
देखिए, Kejriwal की ओर से बहस पूरी कर ली गई है... अब दोबारा सीबीआई जो है इस मामले में अपना पक्ष रख रही है... सीबीआई ने पांच दिनों की जो रिमांड की मांग जो है वो की है, यानी कि पांच दिनों तक Kejriwal से पूछताछ जो है वो सीबीआई करना चाहती है, जिसके लिए एक रिमांड एप्लीकेशन जो है वो कोर्ट में दी गई है सीबीआई की ओर से, जिसमें पांच दिनों की रिमांड की मांग की गई है कोर्ट से, सीबीआई की ओर से... तो अब से कुछ ही देर में जो है ये सुनवाई पूरी हो जाएगी, उसके बाद कोर्ट अपना आदेश सुरक्षित रख लेगा... यहाँ सीधे तौर पर Kejriwal के जो वकील हैं वो पेश हुए थे और उन्होंने इस पूरी गिरफ्तारी पर सवाल उठाया है और कहा है कि पिछले दो साल से इस मामले में सीबीआई जांच कर रही है और दो साल पहले पूछताछ के लिए जब सीबीआई ने बुलाया था उसके बाद से गवाह के तौर पर सीबीआई पहले बुलाती है, उसके बाद दो साल बाद जाकर उन्हें गिरफ्तार कर लेती है और ऐसे में गिरफ्तारी की ऐसे में क्या जरूरत पड़ी।
हम्म हम्म
Kejriwal के वकील का यह भी इशारा था कि ED केस में उन्हें राहत मिलने वाली थी और ऐसे में जानबूझकर उनकी गिरफ्तारी जो है वो वो दुर्भाग्यपूर्ण और द्वेष भावना से जो है एक पॉलिटिकल मोटिवेटेड के तौर पर गिरफ्तारी जो है यहाँ की गई है...
हम्म
वहीं ED की ओर से कहा गया है कि इस पूरे केस में तमाम सबूत जो हैं वो Kejriwal के खिलाफ मौजूद हैं और चयनबद्ध तरीके से जो है वो सबूत सीबीआई के पास इस वक्त मौजूद हैं और जो तमाम दस्तावेज सीबीआई के पास मौजूद हैं उससे Kejriwal का आमना सामना कराना है और हिरासत में लेकर पूछताछ करने की जरूरत है, जिसके चल जिसके लिए पांच दिनों की रिमांड की जरूरत है, ये सीबीआई ने कोर्ट से कहा है...
हम्म हम्म
तो अब से कुछ ही देर में सुनवाई पूरी हो जाएगी पूजा, उसके बाद कोर्ट आदेश सुरक्षित रख लेगा।
अच्छा, सुना कि अरविंद Kejriwal ने अपने बचाव में कहा कि इस लिकर पॉलिसी में उनका रोल नहीं है, मनीष सिसोदिया का रोल है।
हो सकता है कि थोड़ी देर में जो है आदेश भी आ जाए कि इस मामले में कितने दिनों की रिमांड मिले। आ देखिए, ये ये Kejriwal की ओर से नहीं कहा गया था, बल्कि सीबीआई ने Kejriwal के हवाले से कोर्ट को ये बताया है कि इस पूरे आ, मसले को लेकर सौरभ भारद्वाज और जो आतिशी हैं वो इन उन, वो उनको रिपोर्ट नहीं करती थी बल्कि सिसोदिया को करती थी और सारा दारोमदार जो है वो सिसोदिया पर Kejriwal ने ठहराया है...
अच्छा।
ये सीबीआई ने बयान दिया है कोर्ट में और Kejriwal के हवाले से ये बात सीबीआई के वकील ने कोर्ट को ये बातें कही है... इसमें कितनी सच्चाई है ये सीबीआई के वकील ही बता पाएंगे, क्योंकि ये सीबीआई के वकील का दावा है कोर्ट में।
हम्म
चूंकि Kejriwal की ओर से खुद नहीं कहा जाएगा अपने मंत्री के बारे में कि वो मंत्री पर सारा दारोमदार वो इसका इसका पोड़ते हैं, तो निश्चित तौर पर ये सीबीआई की ओर से ये बातें कोर्ट में कही गई है Kejriwal के हवाले से।
लेकिन सुमित जल्दी से ये बताइएगा, ये पूछताछ के वक्त में लिखी गई बातें होंगी। अगर सीबीआई ये दावा कर रही है, that means कि जब arvind kejriwal से क्वेश्चनिंग हुई होगी, उस क्वेश्चनिंग के दौरान में जिन सवालों का जवाब जो मिला होगा, आमतौर पर सीबीआई वही नोट डाउन करता है, और अगर ऐसा नहीं है तो इस पर arvind kejriwal अपना ऑब्जेक्शन भी दर्ज करा सकते हैं। Am I right?
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा पूजा आप, आपने, और यही बातें जो हैं सीधे तौर पर केजरीवाल के वकील ने भी कही है कि ये जो बातें हैं वो ऐसी बातें केजरीवाल की ओर से नहीं कही गई थी। इसका काउंटर भी बाकायदा केजरीवाल के वकील ने कह, कह दिया है।
ठीक।
यहां तक कि सीबीआई का दावा यह था कि जब गोवा के कैंपेनिंग चुनाव में जब केजरीवाल गए थे तो सात सितारा होटल में ठहरे थे और इसका जो भुगतान किया गया था वो हवाला का पैसा था।
हम्म।
हवाला के पैसे से एक लाख रुपए का जो भुगतान है वो सह आरोपी चरणप्रीत सिंह ने किया था। लेकिन इसके उलट में केजरीवाल के वकील ने साफ तौर पे कहा है कि यह हवाला का पैसा नहीं बल्कि दिल्ली सरकार की ओर से इसका भुगतान किया गया था। तो यहां आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है।
अच्छा।
यहां केजरीवाल के वकील का कहना है कि जो गिरफ्तारी हुई है वो पॉलिटिकल मोटिवेटेड गिरफ्तारी है और ऐसे समय में गिरफ्तारी करने का कोई मतलब नहीं रह जाता है जब सीबीआई 2022 से जब इस मामले में जांच कर रही है, जब गवाह के तौर पर उनसे पूछताछ कर चुकी है।
हम्म। ठीक है।